तो वहीं कन्नौज जिले से गुजरने वाले लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे पर सुबह आलू लदे ट्रक और स्लीपर बस में आमने सामने भीषण भिड़ंत हो गई। भिड़ंत इतनी भीषण थी कि बस के परखच्चे उड़ गए। हादसे में चार लोगों की मौत हो गई, जबकि तीस अन्य लोग घायल हो गए हैं। घायलों को पास के मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है, जहां कुछ लोगों की हालत नाजुक बनी हुई है। बताया जा रहा है कि प्राइवेट बस लखनऊ से आगरा की तरफ जा रही थी, तभी 208 किलोमीटर नंबर पर बस डिवाइडर को तोड़ते हुए दूसरी साइड पहुंच गई। इसी दौरान सामने से आ रहे आलू ट्रक में बस सामने से जा टकराई। घटना की सूचना मिलते ही यूपीडा और पुलिस की टीम मौके पर पहुंची। आनन फानन में सभी घायलों को उपचार के लिए मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया। मेडिकल कॉलेज के सीएमएस डॉक्टर दिलीप सिंह ने कहा कि मेडिकल कॉलेज में चौंतीस घायल आए थे, जिसमें से चार लोगों की मौत हो चुकी थी और बाकी घायलों का इलाज चल रहा है।